थैं skills डेर्वों कि तयारी है थो डियार्दी तो किग्वरण के त्यारी चल रही है तो डियार्डियो की अपकूर्डियो मैंने मैंने कुछ किशन करें जन्हें areas करने जा रहा हूं हैं लिक ने के उसने क्हिंटरेंट कूसिन है दोस्तों इनको देखना क्योंकि इसी टाइप के question ही reasoning के आएंगे तो सारे most important question है ध्यान से देखिएगा दोस्तों आए वीडियो सुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नहीं user है दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सामने बेल आइकन जरूर दबा लीजिए ताकि मेरी आने वाली नेश्ट वीडियो के अपडेट आपको बहुत जल्दी मिल सके तो शुरू करते हैं दोस्तों वीडियो यानि कि पूछा गया दोस्तों कि इस figure में से विलूप्त नमबर ग्याद कीजिए तो इस figure में से जो बिलूप्त नमबर है दोस्तों वह है 10 तो इसमें correct answer option D हो जाएगा चलिए दोस्तो second question की ओड़ चलते हैं पुछा गया एक मैदान में कुछ बतक और बक्रे हैं कुल मिलाकर 77 सर और 224 पैर हैं बतक की संक्या कितिनी होगी इसमें दोस्तो बतकों की संक्या पूछी गई है तो बतकों की संक्या होगी 42 तो इसमें correct answer option B हो जागा हूँ next question apparent as the ship is relative to the captain how is the newspaper relative to यानि की पुछा गया दोस्तों की जहाद जैसे कप्तान से संबंदित है वैसे ही अकबार से कौन संबंदित है तो अकबार से दोस्तों संबंदित है संपादक यानि की editor तो इसमें correct answer option B हो जागा next question apparent पुछा गया choose the odd word from the following word यानि की पुछा गया दोस्तों की निम्न लिखित सब्दों में से विसम सब्द चुनिए विसम सब्द चुनने के लिए पुछा गया दोस्तों तो विसम सब्द इसमें से है गरीका यानि की गरीका विसम सब्द है तो correct answer option B हो जागा next question friends A और B एक विवाई जोड़ा है एक्स और Y भाई है एक का भाई X है बताओ की Y का B से क्या रिस्ता है Y का B से रिस्ता पुछा गया दोस्तों तो Y का B से साला देवर का रिस्ता है यानि की ब्रेदर इन लो का तो इसमें correct answer option A हो जाएगा next question friends रहूल is the husband of my father's granddaughter is so I am of रहूल यानि की पुछा गया दोस्तों कि रहूल मेरे पिता की पोती का पती है तो रहूल का मैं क्या हूँ तो रहूल का मैं ससुर हूँ तो इसमें correct answer option A हो जाएगा यानि की father-in-law next question friend दिए गये विकल्पों में से समद्दी सब्द अक्षर संक्या को चुनिए यानि की सब्द अक्षर शंक्या यानि की letter number पूछा गया है दोस्तों कि इसमें से सब्द अक्षर संक्या चुननी है तो उसमें जो correct answer है वो है option B यानि कि 968 इससे आगे 968 आएगा तो उसमें correct answer option B हो जाएगा next question friends पूछा गया if it was Thursday on 25 अगस्त in any one year that then how many Monday were there in that month यानि कि पूछा गया किसी वर्स के 25 अगस्त को अगर ब्रस्पतिवार था तो उस महीने के कितने सोमवार थे 25 अगस्त में अगर ब्रस्पतिवार था तो उस महीने में दोस्तों 5 सोमवार होंगे तो इसमें correct answer option C हो जाएगा next question अपरेंट पूछा गया है विनीत रमण से लंबा है किन्तु जोती से छोटा है सुमीत की लंबाई सबसे कम है दीपक सुमीत से लंबा है किन्तु रमण से छोटा है किस की लंबाई सबसे अधिक होगी सबसे लंबाई पूछी गई दोस्तों कि किस की लंबाई सबसे अधिक होगी तो जोती किस में सबसे अधिक लंबाई होगी तो इसमा correct answer option A हो जाएगा next question है friend राहूल दक्सिन दिसा में 5 कीमी चलता है फिर बाएं मुड़कर 5 कीमी चलता है वहां से फिर बाएं मुड़कर 10 कीमी चलता है और अंत में वह पच्छिम दिसा में 5 कीमी और चलता है वह अपने प्रारंबिक इस्तान से किस दिसा में है तो उत्तर दिसा में तो इसमा correct answer option D हो जाएगा next question है friends पूछा गया A की मा की बहन के पुत्र की बहन A की कौन होगी यानि की पुछा गया तो इसमा correct answer option D है यानि की मसोरी बहन next question friend most important question है दोस्तों हर exam में पूछा गया है इसलिए मैं ने इस question को इसमें replace किया है इसमें पुछा गय दोस्तों कि विश्चर प्रयावरन दिवस किस दिन पर मनाया जाता है तो विश्चर प्रयावरन दिवस दोस्तों 5 जून को मनाया जाता तो उसमें correct answer option B हो जाएगा next question friends पुछा गया यदि हरा का अर्थ लाल और लाल का अर्थ पीला और पीले का अर्थ नीला नीले का बताओ स्वच्च आकास का रंग कैसा दिखाई देगा तो स्वच्च आकास का रंग दोस्तों नारंगी दिखाई देगा तो उसमें correct answer option A हो जाएगा next question friends पुछा गया है एक ककसा में संकर उपर से 16 इस्तान पर और नीचे से 50 इस्तान पर बैठा है ककसा में कुल कितने चातर है तो ककसा में कुल दोस्तों कि 64 चातर है तो इसमें correct answer option A हो जाएगा next question friends सार्दा ने दक्सिंट दिखाई में चलना सुरू किया 15 कीमी चलने के बाद वह दो बार अपने बाएं घुमी और दोनों बार 15 15 कीमी चली अब वह अपने प्रस्तान से कितनी दूर है और किस दिखा में तो अब प्रस्तान से दोस्तों कितनी दूर है और किस दिखाई में यह पुछा गया है तो इसमें correct answer option B है यानि कि अपने प्रस्तान से वह 15 किलोमीटर पूर हुए मैं तो इसमें correct answer option B हो जाए नेक्स्ट केस्ट फ्रेंड्स पुछा गया है एक बेक्ति दक्सिंड की ओर 6 कीमी चलता है बाई और मुड़कर वह 4 कीमी चलता है फिर बाई और मुड़कर वह 5 कीमी चलता है उसका मुख अब किस दिखाई की ओर यानि किस दिखाई की ओर खड़ा हो रखा तो वह दोस्तों उत्तर दिसां की और खड़ा हो रखा तो इसमें correct answer option D हो जाएगा नेक्स्ट क्रेंड पुछाए पिता की वर्तमान आयू अपने पुत्र की वर्तमान आयू की चार गुनी है यदि पांच वर्स पहले पिता की आयू पुत्र की आयू की साथ गुनी थी तो पिता की वर्तमान आयू क्या होगी तो पिता की वर्तमान आयू पुछीगे दोस्तो तो पिता की वर्तमान आयू चारिस वर्स होगी तो इसमें correct answer option C हो जाएगा थैंक यू दोस्तो वीडियो आपको कैसी लगी मुझे comment करके जरूर बताना और like, share, subscribe जरूर कर लेना और सामने bell icon जरूर दबा लेना तो थैंक यू दोस्तो मिलते है next video में